नमस्कार आप देख रहें कसिस निउज और आपके साथ मैं हूँ ग्यानेंद्र देखिए रात के नौ बज रहे हैं जी हाँ रात के नौ बज रहे हैं और मैं आपको एक बड़ी खबर बताने जा रहा हूँ बड़ी इसलिए कि आपको लाखो कडोडो इवाओं का भविस्त ज साम नहीं आएगी अगर आप पुराने पैटर्न से परिक्षा देने के आधी हो चुकें तो अपने आधीपन को बदलिए क्योंकि आज ही चेयर मैं अतुल प्रसाद ने घोस्ट ना कर दिया कि अब पुराने पैटर्न पर परिक्षा नहीं ली जाएगी अब नए पैटर्न पर परिच्छा ली जाएगी यहां तक कि आपको इसी महीने में होने वाले तमाम जो परिच्छाएं हैं प्रियोजना पताधिकारी का परिच्छा है या फिर 68 वी BPSC की मैं बात कर लूँ इन सारे परिच्छाओं में नए नियम के तक परिच्छा लिए जाएंगे कई सारे 68 सहित सभी PT परिच्छाओं में नियम लागू होंगे जिहां ये अभी की सबसे बड़ी खबर है इसमें साफ तोर पर अतुल प्रसाद ने कहा उन्होंने बताया कि 68 वी BPSC संजुक्त परिच्छा सहित सभी बस्तु निष्ट प्रस्णवाले एकजाम में यह नियम लागू ह हो जाएंगे PT में 150 यानि कि 500 प्रस्णों के या बेरतियों को जबाब देने होंगे लेकिन यह परिच्छा कितने मार्क्स का होगा यह परिच्छा होगी आपको 200 मार्क्स का 500 का प्रस्णों होगा यानि प्रस्णों की संख्या होगी आपको 150 लेकिन आपका फुल मार्क्स का अब आप भी चौक जाएंगे कि भाई एक नंबर के सवाल में डेड़ सो प्रस्न हुआ तो डेड़ सो नंबर हुए लेकिन ये 200 नंबर क्यों तो यही है राज यही राज है कि आपको 50 सवाल जो होंगे यानि 50 कोस्चन जो होगा वो star marking होगा जिहाँ star marking जो आपको double नंबर का होगा और वो star marking पर अगर आपने तुक्का लगाया यानि कि suspected है आपको लग रहा है कि ये सही है लेकिन अगर वो सवाल गलत हो जाते हैं तो वो तो दो नंबर जाएगा ही जाएगा इसके साथ इसके अलावे जो आपने 100 question में से solve किया है उसमें से भी number कट जाएंगे यानि कि BPSC में negative marking लागू कर दी गई है जी हाँ इसके अलावे बहुत सारे बदलाव किये गए हैं उस वह भी परिच्छा अब इसी पदती से होगी इसी पदती से यानि negative marking से पीटी जो होगा 500 प्रसन होगे लेकिन आपको marks रहेगा 200 number का 50 question जो होगे वह star marking होगे अगर आपने तुका मारा तो उसका negative लग जाएगा इसके अलावे अब आयोग से question छप करके center पर नहीं जाएंगे ये अतुल परसाद ने आज clear कर दिया कि अब आयोग से center पर question paper नहीं जाएंगे अब कोई इसमें घपला या घोटाले बाजी नहीं कर सकता उन्होंने कहा किसे कि आपको जो भी होगा जो प्रसन सेट होगा वो आपको center पर ही print out होंगे center पर ही center समझ रहे न आप जहां आपका परिक्षा केंदर होगा वहीं पर आपके सामने ही यानि अभियर्थियों के साम ने ही उसका print out निकाला जाएगा और परिक्षार्थियों में distribute किया जाएगा यानि कि BPA C की लिखित परिक्षा में अब परिक्षा केंदरों पर लिखित परिक्षा में not only objective परिक्षा पीटी परिक्षा यहां अतुल परसाद ने clear कर दिया कि लिखित परिक्षा में अब पर परियोजना पतादीकारी के लिए जित लिखित परिक्षा से इस प्रयोग का लागू किया जा रहा है। अमरेंदर कुमार ने बताया है कि यह प्रयोग सही होने के बाद सभी आगे जो होने वाले लिखित परिक्षा में इसे लागू कर दिया जाएगा। विभरों से आपने टीक आउट कर लिया तो समझे कि भाईया आपका नंबर तो कटना लाजमी है। तो अब आप तयार हो जाईए बीपीएसी के नए परिक्षा पैटर्न पर एक्जाम देने के लिए।